भाई और भेनों जनांदोलन की ये भावना स्वच्छ भारत मीशन की सभलता का आधार है पहले शहरों में कच्रा सड़कोपर होता था गलियों में होता था लेकिन अब गरों से नकेवल वेस कलेक्शन पर बल दिया जा रहा है बलकि वेस सेगरिगेशन पर भी जोर है बहुत से घरों में अब हम देखते हैं कि लोग गीले और सूखे कोड़े के लिए अलग-अलग दश्ट भी रख रहे हैं गड़ी नहीं घर के बाहर भी अगर कहीं गंदगी दिखती हैं तो लोग स्वच्चता एप से उसे रिपोर्ट करते हैं दूसरे लोगों को जागरू भी करते हैं मैं इस बात से बहुत खुश हो जगत होता हूँ कि स्वच्चता अभ्यान को मजबुत्ती देने का बीड़ा हमारी आज की पीड़ी ने उठाया हुआ है टौफी के रैपर अब जमीन पर नहीं फैंके जाते हैं बलकी पॉकेट में रखे जाते हैं छोटे छोटे बच्ची अब बड़ों को टोकते हैं कि गंद के मत करिये दादा जी नाना जी दादी जी को पताते हैं ये मत करो कि शहरों में नौजवान तरह तरह से स्वच्चता अभियान में मदद कर रहे हैं इनिशेटिव ले रहे हैं कोई बेश से बेल्थ बना रहा है को तो कोई यागरुता बढ़ाने में जुटा है लोगों में भी अब एक्स परदा है कि स्वच्च भारत रेंकिंग में उनका शहर आगे आना चाहिए और अगर पीछे रह जाता है तो गाउं में भी दबाव खड़ा होता है वे क्या हुआ वो शहर आगे निकल गया हम क्यों पीछे रह गये हमारी क्या कमी है मिडिया के लोग भी उस शहर की चर्चा करते हैं देखिए वो तो आगे बढ़ गाया तुम रह गए तो एक दबाव प्यादा हुआ है अब ये माहोल बन रहा है कि उनका सहर स्वच्चता रेंगी में आगे रहे उनके शहर की पहचान गंदगी से भले शहर की ना हो जो साथी इंदोर से जुड़े हैं या टीवी पर देख रहे होंगे वो मेरी बात से और भी ज़्यादा सहमत होंगे आज हर कोई जानता है कि इंदोर यानी स्वच्चता में टौपर शहर कि ये इंदोर के लोगों की साजा उपलब्दी है अब ऐसी ही उपलब्दी से हमें देश के हर शहर को जोड़ना है मैं देश की हर राज्य सरकार से स्थानिय प्रसासन से शहरों के मेर से आंग्र करता हूं कि स्वच्चता के इस महाभियान में एक बार फिर से जुट जाए कोरोना के समय में कुछ सुस्ती भले आई है लेकिन अब नई उर्जा के साथ हमें आगे बढ़ना है हमें यह याद रखना है कि स्वच्चता एक दिन का एक पखवाडे का एक साल का या कुछ लोगों का ही काम है ऐसा नहीं है स्वच्चता हर किसी का हर दिन हर पखवाडे हर साल पीडी दर पीडी चलने वाला महाभियान है स्वच्चता यह जीवन शैली है स्वच्चता यह जीवन मंत्र है और जैसे सूबे उड़ते ही दांतों को साप करने के आदत होती है ना वैसे ही साप सफाई को हमें अपने जीवन का हिस्सा बनाना ही होगा और मैं यह सिर्फ पर्सनल हाइजिन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं सोशल हाइजिन की बात कर रहा हूँ अब सोचिए रेल के डिम्बो में सफाई रेलवे प्लेटफर्म पर सफाई यह कोई मुश्किल नहीं था कुछ प्रयासरकार ने किया कुछ सहयोग लोगों ने किया और अब रेलवे के तस्विरी बदल गई है